आज मैं बनाने जा रही हूँ मटन पाया की रेसिपी, जो कि हमारे लिए बेहद ही फ़ायदेमंद है। इसमें भरपूर मात्रा में कैल्शियम पाया जाता है। घुटनों के, जोड़ों के दर्द, हाथ पैर दर्द, कमर दर्द, सभी का रामबाण इलाज है ये। तो चलिए इसे स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पर मैंने ले लिया है एक कुकर, उस पर डाल दिया मैंने सरसों का तेल। तो अभी हम क्या करेंगे, इस पे गरम होते ही डाल देंगे तेज पत्ता, जिसे मैंने धोकर डाला है, क्योंकि जब भी हम मार्केट से लेते हैं ना उसमें बहुत धूल होती है। साथ ही मैंने डाल दिया उस पर प्याज, दो बड़े प्याज को मैंने इस तरह स्लाइस में काटा है और उसे हम अच्छे से गोल्डन ब्राउन होते तक भून लेंगे। तो कुछ इस तरीके से देखिए हमारा प्याज भून करके तैयार हो चुका है। ये देखिए, अब हम इसमें ऐड कर रहे हैं अदरक लहसुन का पेस्ट एक बड़ा चम्मच और उसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। यहाँ पे अदरक लहसुन तब तक पकाना है जब तक कि उसका कच्चापन ना दूर हो जाए। तो यहाँ पे हमने ले लिए हैं पाए, mutton के पाए हैं ये, और उसे अच्छे से धोकर साफ़ कर लिया है और उसके बाद इसे हम डाल देंगे हमारे कुकर पे और उसे अच्छे से इसकी भुनाई करेंगे। करीबन हमको 10 से 12 मिनट तक अच्छे से इसे हाई फ्लेम पर भूनना होता है, क्योंकि इसमें जो स्मेल आती है ना फ्रेंड्स, वो किसी को भी पसंद नहीं आती है, है ना। बाकी हमारे शरीर के लिए तो बहुत ज़्यादा ये फ़ायदेमंद है। तो बस इसकी स्मेल थोड़ी अच्छी नहीं होती है, बट अगर आप इसे अच्छे से भून लेते हैं ना तो इसकी स्मेल पूरी तरीके से चली जाएगी। 10 मिनट लगातार भूनने के बाद मैंने उस पर डाल दिया एक गिलास पानी। पानी उतना ऐड करें जब तक कि आपका जो पाया है वो डूब ना जाए। यहाँ पे पानी कम ना ऐड करें फ्रेंड्स, ज़्यादा ही ऐड करें, क्योंकि हमें अभी बहुत टाइम तक इसे पकाना होता है। तो बस नमक डाल दिया और उससे हम थोड़ा मिक्स कर देते हैं। उसके बाद इसे हम कुकर पे ढक्कन लगाकर पकाएंगे। पकाने का भी तरीका मैं आपको बताऊंगी आज। तो चलिए इसे हम ढक्कन लगा के अच्छे से कवर कर लेते हैं। उसके बाद फ्रेंड्स देखिए मैंने तेज़ आंच पर इसे एक सीटी दिया। उसके बाद मैंने आंच यहाँ पर कम कर दिया। उसके बाद लगातार मैंने सात सीटी दी, टोटल आठ सीटी मैंने दिया और 45 मिनट का समय लगा मुझे पकाने में। उसके बाद मैंने ले लिया एक कढ़ाई, उस पर डाल दिया फिर से थोड़ा तेल। उसके बाद इस पर हम डाल देंगे कुछ गरम मसाले अपनी पाया को फ्लेवर देने के लिए। तो साथ ही मैंने यहाँ पर ले लिया है एक दालचीनी का टुकड़ा, स्टार फूल, लौंग, इलायची, काली मिर्च। उसे मैंने तेल पर डाल दिया। जैसे ही वो तड़कने लगे फिर मैंने यहाँ पर दो बारीक कटे हुए प्याज डाले। अभी हम बारीक कटा हुआ डालेंगे, इससे आपकी ग्रेवी बहुत अच्छी बनेगी। तो यहाँ पे देखिए अच्छे से मिक्स कर लेना है उसे लगातार चम्मच चलाते हुए, और ये जल्दी पक जाती है क्योंकि ये बारीक कटी हुई है। तो देखिए कुछ इस तरीके से हमारी प्याज यहाँ पर पक चुकी है। अब इसमें हम डाल देंगे एक चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट।
उसके बाद हम इसे भी मिक्स करेंगे, अदरक लहसुन पकाएँगे जब तक कि इसका कच्चापन दूर ना हो जाए, लगातार चम्मच चलाते हुए, क्योंकि कई बार होता है ना ज़रा भी मसाला तले से लग जाता है ना, फिर उसका टेस्ट अच्छा नहीं आता है। तो जब भी आप बनाएं पूरा फोकस अपनी सब्जी पर रखें तो ज़्यादा अच्छी सब्जी बनती है। और ये देखिए हमारा अदरक लहसुन का पेस्ट बहुत अच्छे से भुन चुका है यहाँ पर। तो चलिए अब इसमें हम ऐड कर लेते हैं टमाटर की प्यूरी, जो कि मैंने एक बड़ा टमाटर को अच्छे से उसकी प्यूरी निकाल ली है चॉपर की सहायता से, और उसे भी हम अच्छे से पका लेंगे मिक्स करते हुए। और ये देखिए हमारा यहाँ पे सभी मसाला बहुत अच्छे से पक चुका है और बहुत अच्छी खुशबू भी आने लगी है अभी से। तो चलिए अब इसमें हम कुछ सूखे मसाले ऐड करते हैं, जिसमें मैंने लिया है नमक, गरम मसाला, मिर्च का पाउडर, धनिया का पाउडर, हल्दी और जीरा। इसे भी हम डाल देते हैं और उसे भी अच्छे से चम्मच चलाकर मिक्स कर लेंगे। फ्रेंड्स, आपको हमारे रेसिपी पसंद आते हों तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब भी करिएगा, क्योंकि मैं आपके लिए रोज़ एक नई रेसिपी के साथ आऊँगी, आपको नई नई रेसिपी दिखाऊंगी नई नई टिप्स एंड ट्रिक्स के साथ। तो देखिए हमारा यहाँ पर प्रेशर कुकर ठंडा हो चुका था, पर अभी भी इसमें देखिए उबाल उबल ही रही है। और यहाँ पे हमारा जो पाया है बहुत अच्छे से पक चुका है फ्रेंड्स, मैंने क्योंकि इसे कुकर में कम आंच पर पकाया था। और अगर इसका सूप पीना है ना फ्रेंड्स, अभी निकाल कर पी लीजिए आधी कटोरी या एक कटोरी, क्योंकि ये बहुत ही ज़्यादा हमारे शरीर के लिए फ़ायदेमंद होता है। और जैसे कि अगर आप एक कटोरी भी पीते हैं तो आप खुद रियलाइज़ करेंगे कि आपका घुटनों का दर्द, पैर का दर्द एकदम से आपका ठीक होने लगेगा। ये तो हर महीने हर किसी व्यक्ति को एक कटोरी सूप पीना ही चाहिए, बहुत ही अच्छा होता है। और देखिए मैंने अपने सारे पाए को डाल दिए मसाले पर और उसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे इस तरीके से। ये देखिए बहुत अच्छे से मिक्स हो चुका है और हमारा यहाँ पे रेडी है। अब इसमें हम ऐड करेंगे सूप, जो हमने एक्स्ट्रा निकाल के रखे थे वही सूप को हम इसमें ऐड करेंगे अपने पाए पे। और देखिए आपको बहुत अच्छे से यहाँ पे भुनाई भी थोड़ी करनी होती है चार से पाँच मिनट के लिए, तो मैंने लगातार भून लिया है उसे, मसाले में अच्छे से मिक्स कर लिया है पाए को। अब इसके बाद हमने ऐड करना है सूप, जो कि मैंने बचे हुए कुकर में से जो था वो मैंने एक बर्तन पर निकाल लिया। और ये देखिए कितना अच्छा लग रहा है हमारा यहाँ पे मटन पाया का सूप, और बहुत अच्छी खुशबू भी आ रही है। बिल्कुल भी एक परसेंट भी इसकी जो स्मेल होती है ना वो बिल्कुल भी नहीं आ रही है फ्रेंड्स, यकीन मानिएगा। बहुत अच्छा लग रहा है देखने में, और ये खाने में स्वाद के साथ साथ सेहत के लिए भी बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद है। तो मैंने इसे ढक कर पकाया था और ये देखिए हमारा यहाँ पर मटन पाया बन करके तैयार हो चुका है। अब हम इसे सर्व करेंगे। तो ये देखिए फ्रेंड्स, कितना अच्छा लग रहा है। तो मैंने एक बर्तन पर सर्व कर लिया है। ये देखिए कितना अच्छा बना है हमारा आज का ये पाया रेसिपी। वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करे बिना नहीं जाइएगा, चैनल को सब्सक्राइब भी करिएगा, क्योंकि मैं आपके लिए आगे और भी अच्छी अच्छी नई नई रेसिपी लेकर आती रहूँगी। तब तक अपना ख्याल रखिए। धन्यवाद।